हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. शुरुआत कर, करते हैं हमारे टेस्ट सीरीज के पेपर नंबर 13 के सॉल्यूशन की। इसमें हम टॉपिक कवर करने वाले हैं electromagnetic wave, electromagnetic induction and alternating current. तो शुरुआत करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। एक ईएम वेव है जो प्रोपेगेट कर रही है in medium with velocity v i cap. Okay, instantaneous oscillating electric field in this EM wave is along y axis, then direction of oscillating magnetic field of EM wave will be. तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बतानी है, इलेक्ट्रिक फील्ड और वेलोसिटी की डायरेक्शन गिवन है। सेम हिंदी में विद्युत चुंबकीय तरंग किसी माध्यम में v वेग से गमन कर रही है, किसी क्षण इसके विद्युत चुंबकीय तरंग का विद्युत क्षेत्र y दिशा के अनुदिश दोलन कर रहा है, तो विद्युत चुंबकीय तरंग में चुंबकीय क्षेत्र के दोलन की दिशा क्या होगी। अब देखो सिंपल सा सॉल्यूशन इसका बन जाएगा। अपने पास इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में एक रिलेशन होता है वेक्टर फॉर्म में, E equals to B cross C, ठीक है। अब इसी में बात करें तो इलेक्ट्रिक फील्ड का वेक्टर आपको दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, y axis. Y axis का मतलब क्या होता है, जे केप। बी का वेक्टर इन्होंने पूछा है और C का मतलब होता है वेलोसिटी आई केप की डायरेक्शन में। अब ये बताओ कि हम किसको आई से क्रॉस करें कि जे आ जाए। तो अपने पास देखो ये सिंपल सा रूल होता है ना, आई जे के क्रॉस प्रोडक्ट का रूल। ये रूल क्या कहता है कि अगर आप जे क्रॉस के करोगे तो आई आएगा, लेकिन हमें तो जे लाना है ना, जे लाना है मतलब कि हमें क्या करना पड़ेगा, के क्रॉस आई करना पड़ेगा। मतलब यहाँ बी की जगह मुझे क्या लिखना चाहिए, के के। तो के क्रॉस आई क्या हो जाएगा, जे। इसका मतलब मेरा के का मतलब क्या होता है, के का मतलब होता है प्लस जेड एक्सिस, तो इसका मतलब होता है plus Z axis. Your answer will be third option. बिल्कुल इजी है ना, बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला बेस्ड वेक्टर का एप्लीकेशन इसमें है, ये अपन बोल सकते हैं। ओके, अगला आता है सेकंड क्वेश्चन। इसी में सेकंड क्वेश्चन की अगर बात करें तो सेकंड क्वेश्चन में एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर दिया हुआ है जिसकी कैपेसिटेंस 20 माइक्रोफैराड है। इसको एक वोल्टेज सोर्स से चार्ज करते हैं, पोटेंशियल जो है उसके चेंज होने की रेट है 3 volt per second. Conduction current through connecting wire and displacement current. अच्छा, पहली बात तो ध्यान रखना कि जो कंडक्शन करंट होती है ना और जो डिस्प्लेसमेंट करंट होती है ना, जैसा आप इस कैपेसिटर को इस तरह से बैटरी लगा के चार्ज करते हो, है ना, तो कंडक्शन करंट होती है इस वायर में और डिस्प्लेसमेंट करंट कहां होती है, इस प्लेट के अंदर। तो ध्यान रखना दोनों तरह की करंट सेम होती है, कंडक्शन करंट और डिस्प्लेसमेंट करंट। तो कंडक्शन करंट डिस्प्लेसमेंट करंट जो है वो सेम हो जाएगी कंडक्शन करंट। कंडक्शन करंट कैसे लिखते हैं अपन, Q by T या D Q by D T ऐसा लिख देते हैं। डी क्यू को अपन क्या लिखेंगे, Q का मतलब होता है C into V divide by D T. Capacitance तो एक कांस्टेंट पैरामीटर है, इसको बाहर निकालो dV by D T, है ना। अब देखो C कितना दिया आपको, 20 माइक्रोफेरेड, dV by D T कितना दिया हुआ है, 3 वोल्ट पर सेकेंड।
तो क्या हो जाएगा 60 फेरेड और वोल्ट क्या होता है कूलम, यानी कि micro coulomb per second, this is 60 micro ampere. तो बिल्कुल इजी सा कंसेप्ट है, बिल्कुल इजी सा फॉर्मूला इसमें लगा के आपको कंडक्शन करंट की वैल्यू बतानी है। ओके, कंडक्शन करंट डिस्प्लेसमेंट करंट दोनों सेम होते हैं, इसलिए अपना आंसर क्या हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। अच्छा, इसमें पहली बात तो इतना भी नहीं करना था, ये तो चलो अपने ऑप्शन आंसर क्या आएगा वो चेक किया। इसका एक और तरीका जो एग्जाम में आपको यूज करना है, ऑप्शन देखो पहले। पहले तो ये लॉजिक है कि कंडक्शन करंट और डिस्प्लेसमेंट करंट सेम होता है। ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसमें दोनों ऑप्शन, दोनों वैल्यू सेम दे रखी है? केवल एक ही ऑप्शन है फोर। तो मैं कह रहा हूं ये चीज लिखते ही आपका आंसर फोर्थ ठीक हो जाएगा, क्योंकि बाकी अच्छा जीरो तो आ नहीं सकता ना भाई, कैपेसिटर अगर चार्ज हो रहा है, है ना, वोल्टेज आप चेंज कर रहे हो, कैपेसिटर का वोल्टेज चेंज कर रहे हो, ये ना, ये जो वोल्टेज ऑफ कैपेसिटर है ध्यान रखना, ये वीसी के चेंज होने की रेट दे रखी है ना, तो इसका मतलब अगर कैपेसिटर का वोल्टेज चेंज हो रहा है तो उस पर चार्ज तो बढ़ ही रहा होगा, चार्ज बढ़ रहा है इसका मतलब करंट तो फ्लो हो ही रही होगी ना, तो जीरो तो आंसर आ नहीं सकता, और बाकी ये दो आंसर वैसे भी नहीं बनेंगे क्योंकि वैल्यू अलग अलग दे रखी है। तो बिल्कुल यहाँ पे आप एक छोटा सा कंसेप्ट काम में लोगे तो आपके तीन ऑप्शन में से एक ही ऑप्शन बच रहा है जो सही है, ये कैलकुलेशन तो करने की जरूरत ही नहीं है। तो ये ट्रिक्स आपको एग्जाम में यूज करनी चाहिए और ये ट्रिक सीखा करो, है ना। चलो आते हैं हमारे अगले क्वेश्चन थर्ड पे। थर्ड में आपको ratio of contribution made by electric field and magnetic field component to intensity of electromagnetic wave. देखो हमें ये पता है कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड की एनर्जी या किसी भी ईएम वेव की इंटेंसिटी होती है उसको हम एनर्जी डेंसिटी इंटू सी से मल्टीप्लाई करके लिखते हैं। तो हमेशा रखना एनर्जी डेंसिटी जितनी इलेक्ट्रिक फील्ड की होती है उतनी ही मैग्नेटिक फील्ड की भी होती है, तो दोनों का कंट्रीब्यूशन जो है वो बराबर 50-50% का होता है। तो किसी भी ईएम वेव के लिए हमेशा ये चीज वैलिड होती है। ओके, तो ये हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन इसका थर्ड का। ओके, आते हैं हमारे फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन में आपको एक कैपेसिटर का वोल्टेज दिया है we note और डिस्प्लेसमेंट करंट पूछा है। अभी लिखा था अपन ने फॉर्मूला, देखो displacement current same as conduction current dq by D T, यानी कि C D V by D T, ये लिखा था ना अपन ने। अब देखो डिफरेंशिएशन करना है इसमें, तो सी वी का डिफरेंशिएशन करोगे तो we note sign का हो जाएगा कॉस ओमेगा टी और ओमेगा टी का ओमेगा, तो क्या हो जाएगा C V naught omega cos omega T, ठीक है। तो C V naught omega cos omega T अपना आंसर क्या आ जाएगा इसमें फोर्थ ऑप्शन। तो फोर्थ का आंसर फोर्थ, कोई कंफ्यूजन इसमें। अगला आता है फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन में आपको plane electromagnetic wave propagating in x direction, which one of the following combination give the correct possible electric and magnetic field configuration. देखो यहाँ पे जो मैंने आपको पहले क्वेश्चन में कंसेप्ट बताया था ना, E equals to B cross C होता है, उसी को यूज कर लो और ऑप्शन क्रॉस चेक कर लो, कहाँ दिक्कत है।
तो देखो अब ऑप्शन में आपको इन्होंने सबसे पहले तो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड, मतलब ये आगे वाला जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए, पीछे वाला जो है मैग्नेटिक फील्ड के लिए। तो मैग्नेटिक फील्ड, जैसे मैं पहला ऑप्शन क्रॉस चेक करता हूं, माइनस जे माइनस के, ये मैग्नेटिक फील्ड है ना, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, और इसको सी से क्रॉस करना है, सी जो है वो एक्स डायरेक्शन यानी कि आई के। अब देखो जे क्रॉस आई, वापस वही रूल यहां बना दो, आई जे के। तो देखो J cross I, J cross I होता है माइनस के, क्योंकि उल्टा चल रहे हैं ना अपन, लेकिन एक माइनस पहले से ही है तो याद आएगा प्लस के के। फिर के क्रॉस आई, अब देखो के क्रॉस आई होता है जे, लेकिन एक माइनस भी तो है ना, तो माइनस जे। क्या ऐसा ऑप्शन दिया हुआ है क्या, के माइनस जे? बिल्कुल सही बात है, देखो पहला ऑप्शन ही मैच कर गया। हाँ इसमें जरूर है कि हिट एंड ट्रायल से कर रहा हूं मैं, इसमें ऑप्शन ही क्रॉस चेक कर रहा हूं, है ना। तो इसमें अगर मान लो अपना चौथा ऑप्शन होता, मान लो करेक्ट आंसर, तो आपको शुरू के तीन भी तो चेक करने पड़ते ना। तो यहाँ किस्मत सही है कि अपना ऑप्शन पहला है तो बाकी तीन ऑप्शन चेक नहीं करने पड़े, तो इसमें अपना फर्स्ट ऑप्शन इजीली आ रहा है, कहां दिक्कत है। ओके बेटा, तो ये बिल्कुल आपके वेक्टर के क्रॉस प्रोडक्ट क्वेश्चन है। और देखो इस पे क्वेश्चन बनते हैं बेटा, ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है ना, इससे आपकी डायरेक्शन वाले भी क्वेश्चन सोल्व हो जाते हैं। कई बार वो वैल्यू भी पूछते हैं ना कि ई मान लो बी की वैल्यू दे दी, ई की वैल्यू पूछी, तो वो इस तरह से इसी फॉर्मूला से इसको वैल्यू के फॉर्म में ऐसे लिखते हैं, E equals to B into C, तो उससे भी आप आंसर निकाल लो। मान लो बी देके ई पूछे, ई देके बी पूछे, तो भी आपके आंसर बन जाएंगे। ओके बेटा, पांचवे के बाद आते हैं अपन सिक्स क्वेश्चन पे। सिक्स क्वेश्चन में देखो आपको 100 सेंटीमीटर स्क्वायर की कोयल गिवन है और उसमें 50, अ, टर्न से कोयल को इतने मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर रखते हैं और इसमें टी टाइम में बाहर निकाल लेते हैं। तो देखो ईएमएफ का बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, D phi by D T. D phi क्या हो जाएगा, B delta A by delta T, है ना, या एवरेज के टर्म्स में लिख दो, है ना, एवरेज के टर्म्स में अगर लिखो तो delta phi by delta T, है ना। तो phi final minus phi initial ऐसे कर दूं मैं, और एक माइनस भी तो आता है। खैर वैल्यू की बात कर रहे हैं इसलिए कोई दिक्कत नहीं है, है ना, वैल्यू की बात कर रहे हैं तो मोड लगा दो, तो प्लस माइनस कैसे ज्यादा फर्क पड़ेगा नहीं। तो फाइनल कितना हो जाएगा जीरो, इनिशियल कितना है B into A time delta T, और एक माइनस पहले से चल रहा है। तो अब देखो ईएमएफ कित-, कितना दिया अपन को, 0.1 वोल्ट, है ना, बी और A minus minus plus, B की वैल्यू कितनी है two into ten power minus two, A की वैल्यू कितनी है 100 सेंटीमीटर स्क्वायर, अब 100 सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया है और साथ में टर्न कितने हैं 50, और डेल्टा टी कितना है, टी टाइम दिया हुआ है। अब इसको सॉल्व कर लो तो आपको टी की वैल्यू मिल जाएगी। कितनी मिलेगी बेटा, देखो टी की वैल्यू आएगी मेरे पास 100 और 50, ये तीन जीरो तो कट जाएंगे ना, तो 5 2 10, ये तो सारे जीरो कट गए ना, तो टी आ जाएगा simple point one divide by this, यानी कि 10 सेकेंड। तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा इसमें, just a minute, two ten power minus two, hundred centimetre square को इधर कन्वर्ट किया, 50 टर्न है डिवाइड बाय दिस, तो आपकी तो खत्म हो जाएंगे चार और छः जीरो है ना, ओके ओके, तो चार दो छः, चार जीरो तो ये खत्म हो गए आपके, और टेन पावर माइनस टू बचेगा, तो ten power minus two divide by point one, यानी कि ten power minus two, ten into ten power minus two साथ में भी आएगा, तो ये कितना हो जाएगा पॉइंट वन। तो पॉइंट वन सेकेंड मेरा पहला ऑप्शन इसका आ रहा है। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? इसके बाद बात करते हैं अपन सातवें क्वेश्चन की, है ना। सातवें क्वेश्चन में देखो, अच्छा आपको सॉल्यूशन नोट करना, वीडियो पॉज कर लिया करो ना, थोड़ा सा रिवाइंड करके वीडियो पॉज कर लेना, कोई इशू नहीं। सातवें क्वेश्चन में देखो आपको एक करंट कैरिंग वायर है, इसमें से कौन सा जो है वो स्टेटमेंट सही होगा, तो केवल पोटेंशियल का साइन बताना। देखो पहले इसमें देखो करंट कैरिंग वायर का मैग्नेटिक फील्ड किधर बनेगा, ऐसे, तो ये तो बाहर निकलता हुआ डॉट है ना। अब देखो इसमें है ना, ये जो मैग्नेटिक फील्ड है इधर से तो डॉट के फॉर्म में बाहर निकल रहा है, यही मैग्नेटिक फील्ड जैसे वायर में देखो करंट यूं जा रहा है ना ऐसे, तो मैग्नेटिक फील्ड यूं बाहर निकल रहा है और ऐसे वापस से अंदर घुस रहा है, तो यहां से तो मैग्नेटिक फील्ड बाहर निकल रहा है, यहां से मैग्नेटिक फील्ड अंदर जा रहा है, क्रॉस। अब देखो अपन को पोलैरिटी बताना है, तो रूल वही राइट हैंड रूल होता है ना, अंगूठा किसको दिखाता है, वेलोसिटी को, उंगलियां किसको दिखाती है, मैग्नेटिक फील्ड, तो मैग्नेटिक फील्ड अंदर, वेलोसिटी इधर, तो पॉजिटिव एंड किधर बनेगा, हथेली की जो डायरेक्शन होती है वो होती है पॉजिटिव एंड, तो पॉजिटिव एंड ऊपर, नेगेटिव एंड नीचे। अब पॉजिटिव का मतलब हाई पोटेंशियल, नेगेटिव मतलब लो पोटेंशियल, तो ए का पोटेंशियल जो है हायर होगा बी के कंपैरिजन में। फोर्थ ऑप्शन इजीली इसमें टिक हो रहा है, कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? अगला आता है एट्थ क्वेश्चन। बच्चों एट्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। एट्थ क्वेश्चन में आपको स्टेटमेंट दिए हुए Faraday's laws of electromagnetic induction. देखो फेराडे का लॉ कभी ये नहीं कहता कि डायरेक्शन क्या होती है, है ना, वो बात लेंज ने बोली थी। फेराडे का लॉ केवल इतना सा था कि जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है वो rate of flux change with respect to time उसके डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होता है। ये फेराडे लॉ का स्टेटमेंट है ना, तो फेराडे लॉ का स्टेटमेंट तो ठीक है कि इंड्यूस्ड ईएमएफ जो होगा है ना, in coil is directly proportional to rate of change in magnetic flux associated with it, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। लेकिन जो पहला और थर्ड स्टेटमेंट है वो गलत नहीं है, वो गलत नहीं है, लेकिन ये बात फेराडे ने नहीं बोली थी, ये बात बोली थी लेंज ने। उसने बोला फेराडे का स्टेटमेंट क्या है, तो ये बात फेराडे ने नहीं बोली, ये बात जो बोली है वो लेंज ने बोली है, है ना, और ये चीज भी लेंज ने बोली है, फेराडे ने केवल वैल्यू की बात करी थी, डायरेक्शन की बात लेंज ने करी है। उसने पूछा फेराडे ने क्या बोला, फेराडे ने सेकंड पॉइंट वाली बात बोली थी, ठीक है। तो कई लोगों को लगा हुआ यार तीनों स्टेटमेंट सही तो है, तो ध्यान रखना फेराडे का स्टेटमेंट टू है, फर्स्ट और थर्ड जो है वो लेंज के रूल है, ठीक है। तो अपना एट्थ क्वेश्चन बिल्कुल थ्योरेटिकल है, कोई दिक्कत नहीं इसमें भी, है ना। चलो नाइन्थ क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों। नाइन्थ क्वेश्चन में देखो आपको क्या बोला है, two identical circular coil A and B are placed parallel to each other with their centre on same axis. चलो कोइल्स बनाते हैं, है ना, ये कोइल, ये इसका पिछला हिस्सा, ठीक है, और इनकी एक्सिस बना देते हैं, है ना। तो एक्सिस देखो इसमें कैसे बना रखी है, ये इस तरह से एक्सिस अपन बना देते हैं, है ना। सेंटर जो है वो सेम लाइन पे ना, इस तरह से। अब इसमें बोल रहे हैं कि बी जो है वो carry current I in clockwise direction as seen from A. अब ए से देखें तो बी में जो करंट की डायरेक्शन हो कैसी है, ए की तरफ से देखें तो बी में जो करंट है वो क्लॉकवाइज है ना। अब ए में इधर से देख रहा हूं, बी में करंट मुझे क्लॉकवाइज दिख रही है ऐसे ऐसे क्लॉकवाइज मतलब कि ये इस तरह से करंट इधर नीचे जा रही होगी और इधर से करंट पीछे से ऊपर आ रही होगी, है ना। ऐसे ऐसे है करंट, ध्यान रखना ऐसे, ठीक है, मैं ए की तरफ से देख रहा हूं। अब ये जो करंट है ना, इस करंट की अगर बात करें, ये करंट जो है वो इस तरह से बनाई अपन ने। अब इस करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड लाइन कैसी बनेगी उसको ध्यान से देखना। मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो बनेगी इसमें वो बनेगी ऐसे करंट है ना, ऐसे करंट है तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे बनेगी, है ना। ये magnetic field line, just a minute, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे बनेगी, ठीक है। ये इसका खुद का फ्लक्स है। अब देखो जो खुद का फ्लक्स है वो ए से भी तो जा रहा है, जो खुद का फ्लक्स है वो ए से भी तो जा रहा है, तो ए से जाने वाला फ्लक्स किधर है, इस तरफ। ये ए में फ्लक्स किसकी वजह से आया, बी की वजह से। अब देखते हैं चेंज क्या किया, करंट आपने बी में बढ़ा दी, अगर आप आई बी को बढ़ाओगे तो उसकी वजह से ए का भी तो फ्लक्स बढ़ेगा, है ना, ए का फ्लक्स बढ़ेगा ना। ए का फ्लक्स बढ़ेगा तो उसको अपोज करने के लिए ए किधर फ्लक्स बनाएगा, इधर लेंज ने ही बोला है ना कि अगर राइट साइड का फ्लक्स बढ़ रहा है तो लेफ्ट साइड में लेंज रूल की वजह से फ्लक्स आना चाहिए। तो इसमें खुद का फ्लक्स जो ये प्रोड्यूस करेगी वो किधर करेगी बेटा, लेफ्ट साइड में, इस तरफ। अब लेफ्ट साइड में फ्लक्स आ रहा है तो लेफ्ट साइड में फ्लक्स आने के लिए देखो अंगूठा इस तरफ, तो करंट कैसे होनी चाहिए, बी की तरफ से देखूं, बी की तरफ से देखूं तो क्लॉकवाइज, है ना। तो ये करंट इस तरह से आएगी बी की तरफ से देखने पे क्लॉकवाइज। इसका मतलब जो फाई ए इंड्यूस्ड है, है ना, वो किस तरह से होगा, लेफ्ट की तरफ, है ना। इसका मतलब जो आई इंड्यूस्ड है वो किधर आना चाहिए, क्लॉकवाइज। ये किसके अकॉर्डिंग देखा अपन ने, बी के अकॉर्डिंग। देखो ऑब्जर्वर मेंशन करना जरूरी है, बी के अकॉर्डिंग ए में क्लॉकवाइज करंट। अब दूसरा, अगर बी को ए के पास लाएं, बी को ए के पास लाएंगे तो देखो दोनों के बीच का सेंटर का सेपरेशन कम हो रहा है। तो बी ने जो फील्ड ए पे बनाया होगा वो फील्ड बढ़ेगा, क्योंकि जितना पास कोयल आएगी, कोयल के सेंटर के पास फील्ड हमेशा ज्यादा होता है, पता है ना ये तो। तो यहाँ फील्ड अगर ज्यादा है तो जैसे जैसे आप इसको पास लाओगे इसका फील्ड बढ़ेगा, फील्ड बढ़ेगा तो अगेन वही बात, फ्लक्स बढ़ेगा, फ्लक्स बढ़ेगा तो वापस अपोज करने के लिए सेम क्लॉकवाइज करंट, तो अपना दोनों केस का आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है काफी, है ना, इस क्वेश्चन को ढंग से करना, चाहे आप बी में करंट बढ़ाओ या चाहे इसको पास लाओ, दोनों केस में इसका फ्लक्स बढ़ रहा है। किधर की तरफ जाता हुआ, राइट साइड जाता हुआ। ये राइट साइड वाला फ्लक्स किसने प्रोड्यूस किया था, ये किसकी वजह से था, ये था ड्यू टू बी। अब बी की वजह से फ्लक्स बढ़ रहा है तो इंड्यूस्ड फ्लक्स जो है, ये फ्लक्स किधर था, राइट साइड था ना ये तो। अब राइट साइड वाला फ्लक्स बढ़ रहा है तो अपोज करने के लिए इंड्यूस करंट किधर फ्लक्स बनाएगी, लेफ्ट साइड में। ये सिंपल सा कंसेप्ट है, है ना। तो ये अपना आ गया। नाइन्थ के बाद टेंथ पे आते हैं। टेंथ में आपको थाउजेंड टर्न और टेन ओम की कोइल से इंड्यूस चार्ज पूछा है। तो डेल्टा क्यू क्या होता है, delta phi by R. Delta phi कितना है, five point five minus five point five into ten power four minus five ten power minus four divide by delta T. Delta T कितना है इसमें, पॉइंट वन सेकेंड। तो कितना आ जाएगा इस केस में, ये आ जाएगा आपके पास, सॉरी पॉइंट वन क्या टेन है ना रेजिस्टेंस, तो, तो ये जाएगा point five ten power minus five, यानी कि five ten power minus six, तो फाइव माइक्रोकुलम, या इसको अपन क्या लिख सकते हैं। और अब इसमें अगर मैं थाउजेंड से, अच्छा इसमें जो फ्लक्स है ना वो एक टर्न का ही है, तो थाउजेंड टर्न से और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसको, तो थाउजेंड टर्न से मल्टीप्लाई करेंगे तो अच्छा कैसे पता चलेगा थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि देखो आंसर सारे मिलीकुलम में है ना, तो अपन को यहाँ पे मिलीकुलम माइक्रोकुलम तो ऑप्शन दिया नहीं है, तो इसका मतलब फिर समझ जाओ कि फ्लक्स जो है वो पर टर्न का फ्लक्स है ना। तो इसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे, टेन पावर थ्री से और मल्टीप्लाई कर दो, तो टेन पावर थ्री से मल्टीप्लाई करो तो कितना आएगा, फाइव मिलीकुलम। तो मेरा आंसर हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन। ओके, कोई कंफ्यूजन इसमें? इसके बाद आता अपना इलेवेंथ क्वेश्चन।
इलेवेंथ क्वेश्चन में बात करते हैं कि 10 ओम का जो रेजिस्टेंस है इसमें फ्लक्स जो है वो इस तरह से है, आपको इंड्यूस करंट पूछा है, सिंपल सा क्वेश्चन है देखो, है ना। इसमें क्या रहेगा अपने पास, phi by D T one upon R, ये क्या हो जाएगा induce current, one upon R मतलब वन अपॉन टेन, कितना हो जाएगा five into two T minus four, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा ten T minus four divide by ten, T की वैल्यू कितनी डालनी है पॉइंट टू, है ना, तो ये हो जाएगा टी माइनस पॉइंट फोर, तो आई कितना हो जाएगा आपके पास, टी का मतलब point two minus point four यानी कि पॉइंट टू। तो अच्छा इसमें रेजिस्टेंस पूछ, सॉरी इसने क्या पूछा अपन से, केवल वोल्टेज पूछा है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मोटिव फोर्स ही पूछा ना, तो आई तो सिंपल, ये ईएमएफ तो simple d phi by D T से आ जाएगा, तो d phi by D T से ये कितना आ जाएगा आपके पास, टेन से डिवाइड मत करो, टेन टी माइनस फोर, तो ये कितना आ जाएगा, ई की वैल्यू टेन, इधर पॉइंट टू, साथ में एक माइनस और है ना, अब यहाँ ध्यान रखना प्लस माइनस दोनों को ऑप्शन दिया ना, तो वो लेंज वाला माइनस भी लगा देना, क्योंकि इस तरह क्वेश्चन वो लेंज वाला माइनस आपको काम में लेना ही पड़ेगा फिर, है ना। तो ई हो जाएगा आपके पास माइनस में d phi by D T minus में फाइव टू टी माइनस का फोर, तो ये हो जाएगा माइनस का टेन टी प्लस फोर। अब यहाँ वैल्यू डालोगे तो ten into point two minus का टेन पॉइंट टू, तो ये कितना हो जाएगा प्लस टू वोल्ट। तो मेरा आंसर हो जाएगा इसका फोर्थ ऑप्शन इलेवेंथ का, ठीक है। उसके बाद आते हैं अपन हमारे ट्वेल्थ क्वेश्चन पे। ट्वेल्थ क्वेश्चन में एक जो प्लेन है वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जा रहा है 720 किलोमीटर पर आवर से, इसके जो विंग्स है उनके बीच का डिस्टेंस दिया है और वर्टिकल कंपोनेंट दिया हुआ है ना। तो देखो प्लेन जब जा रहा है ना, तो इस प्लेन के जो विंग्स हैं, है ना, ये प्लेन ऐसे जा रहा होगा, इसके जो विंग्स हैं वो ऐसे हॉरिजॉन्टल होते हैं ना, तो इनका जो ये वाला सेपरेशन दिया है ना, ये कितना दिया आपको 50 मीटर, ये तो हो जाएगा लेंथ। वर्टिकल कंपोनेंट जो मैग्नेटिक फील्ड का है वो कौन कितना दिया आपको two ten power minus four, है ना। अब ये बोल रहे हैं कि इसमें ईएमएफ, इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या हो जाएगा, इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना होता है बेटा, बी एल वी, बी कितना है सेवन ट्वेंटी, नहीं टू टेन पावर माइनस फोर, तो two into ten power minus फोर, एल कितना है 720 किलोमीटर पर आवर यानी कि फाइव बाई एटीन। फिर उसके बाद किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट किया, वी की वैल्यू कहते हैं, अच्छा वी की वैल्यू है, एल की वैल्यू 50 है, ओके, तो एल की वैल्यू 50 है तो एल की वैल्यू 50 डाल दो, है ना। ये क्या है वी, ये क्या है एल और ये क्या है बी। अब सिंपल सॉल्व कर लो इसको, तो 18 से कितनी बार कटेगा, अठारह चौक बहत्तर चालीस, है ना, तो ये आ जाएगा आपके पास पाँच पाँच पच्चीस और चार सौ, सौ और दो जीरो से दो जीरो खत्म, तो आंसर आ जाएगा 2 वोल्ट आपका। तो अपना सेकंड ऑप्शन इसका आंसर आ जाएगा ट्वेल्थ का। ओके, इसके बाद आते हैं हमारे थर्टीन क्वेश्चन पे। देखो थर्टीन क्वेश्चन में क्या बोला है, athlete run at velocity 30 kilometre per hour towards east with 3 metre rod, horizontal component of earth is this, run keeping the rod horizontal vertical. देखो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट अर्थ का किधर होता है, साउथ से नॉर्थ, है ना। तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट की जो डायरेक्शन है, देखो ईएमएफ का पहले फॉर्मूला लिख देता हूं, बी एल वी, यही है ना। अब इस केस में अपन को ईएमएफ की डायरेक्शन के साथ देखना है। देखो वो वेलोसिटी किधर दे रखी है इसकी, 30 kilometre per hour towards east, ये तो वेलोसिटी हो जाएगी, मतलब वो दौड़ तो इधर रहा है, वेलोसिटी तो हमेशा इस डायरेक्शन में आ जाएगी। और मैग्नेटिक फील्ड का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट किधर होता है, साउथ से नॉर्थ, साउथ इधर, नॉर्थ ईस्ट और वेस्ट, है ना। तो ईस्ट और नॉर्थ, तो मैग्नेटिक फील्ड का कंपोनेंट तो ये रहा, वेलोसिटी ये रही, है ना। अब देखो पोटेंशियल डिफरेंस किधर आएगा, ऊपर की तरफ आएगा ना। अगर वो रॉड को ऐसे रखता है, देखो ये वेलोसिटी, ये तो मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ है ना, ये मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ है ना, ये क्या है वेलोसिटी। तो पोलरिटी के हिसाब से पोलरिटी तो ऊपर बनेगी ना इस तरफ, तो पोलरिटी बनेगी ईएमएफ के ऊपर, मतलब रॉड कैसी होनी चाहिए, वर्टिकल। तो जब रॉड वर्टिकल है तब तो आएगा पोटेंशियल डिफरेंस, और जब हॉरिजॉन्टल है तो इलेक्ट्रॉन ऊपर कहां जाएंगे भाई, रॉड अगर ऐसे होती तब तो इलेक्ट्रॉन ऊपर शिफ्ट, इलेक्ट्रॉन नीचे शिफ्ट होते तो पोलरिटी एक प्लस एक माइनस बनता, लेकिन अगर आपने रॉड को ऐसे रख दिया तो इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग पॉसिबल नहीं है, है ना। तो इसका मतलब हॉरिजॉन्टल के केस में तो ईएमएफ आएगा नहीं, और जब वर्टिकल रखा है तो ईएमएफ आ जाएगा, पॉजिटिव एंड ऊपर बन जाएगा। तो हॉरिजॉन्टल के केस में तो ईएमएफ जीरो, है ना। बस ये आपको इस तरह से डायरेक्शन देखोगे ना इजीली फील हो जाएगा। और वर्टिकल के केस में क्या हो जाएगा, बी एल वी। तो बी कितना है, four ten power minus five, L कितना है तीन मीटर, we कितना है थर्टी किलोमीटर पर आवर को फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर दो तो अठारह पंजे नब्बे होता है, पांच पांच पच्चीस और चार सौ इंटू टेन पावर माइनस पांच यानी कि टेन पावर माइनस तीन। तो मेरा आंसर क्या बन जाएगा, टेन पावर माइनस तीन यानी कि वोल्ट इन वर्टिकल केस।
तो सेकंड ऑप्शन मेरा आंसर आ जाएगा इसका। कोई कंफ्यूजन इसमें? उसके बाद आता है फोर्टीन क्वेश्चन। फोर्टीन क्वेश्चन की बात करते हैं, एक बार इसको नोट करो। अच्छा क्वेश्चन बेटा, ये दोनों क्वेश्चन प्लेन वाले और रोड वाले काफी कंसेप्चुअल है, ध्यान रखना। हमेशा ईएमएफ तब डेवलप होता है जब, अ, उसमें कोई भी रॉड जो है वो मैग्नेटिक फील्ड लाइन को कट करे। इस तरह से मूव करवाओ कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन कट कर रही है। तो ये मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है ना, साउथ से नॉर्थ, तो ऐसे अगर मैग्नेटिक फील्ड है तो आप इसको ऐसे मूव करवाओ तो भी कट करेगी, है ना। वर्टिकल में वो ऐसे दौड़ रहा है ना, इसलिए कट कर रही है। हाँ, अगर वो वर्टिकल रॉड को रखते हुए ऐसे दौड़ता ना, तब तो ये लाइंस को कट नहीं कर। देखो ये मैग्नेटिक फील्ड ऐसे ऐसे दौड़ रहा है तो कहाँ कट हुआ, कट तो ऐसे होगा या कट ऐसे होगा, है ना। ये चीज ध्यान से समझना। ओके बच्चों, चलो आते हैं हम हमारे फोर्टीन क्वेश्चन पे। फोर्टीन क्वेश्चन में आपको एक इस तरह से रॉड दी हुई है और वो एक सर्किट कंप्लीट करती है। कितना फोर्स लगाना पड़ेगा 2 मीटर की वेलोसिटी से चलाने के लिए। देखो 2 मीटर की अगर वेलोसिटी चलाना है तो फोर्स क्या होता है, आई एल बी। भाई जितना मैग्नेटिक फील्ड इस पे फोर्स लगा रहा है, मैग्नेटिक फील्ड इधर फोर्स लगाएगा ना, तो हमें एक्सटर्नल फोर्स इधर लगाना पड़ेगा। अब आई एल बी तो मैग्नेटिक फील्ड का जो फोर्स है उतना ही फोर्स किसको लगाना पड़ेगा, एक्सटर्नल फोर्स को। आई क्या होता है, EMF by resistance L B. EMF क्या होता है, B L V divide by R L B. तो ये मेरे पास फॉर्मूला हो जाएगा फोर्स का, B square L square V upon R. कई लोग सोच रहे हैं सर ये तो डायरेक्ट ही फॉर्मूला होता है, आपने डिराइव क्यों किया? डायरेक्ट अगर आता है तो डायरेक्ट लिख दो, भूल गए तो भी डिराइव करना याद रखो ताकि अटकेंगे नहीं क्वेश्चन में ना। अब बी की वैल्यू कितनी है, पॉइंट फाइव वन फाइव, तो पॉइंट वन फाइव का स्क्वायर। एल कितना है, एल है, अ, B square L square V square upon R, है ना। तो इसमें लेंथ पॉइंट फाइव दी हुई है, यानी कि वन बाई टू दे रखी है। फिर उसके बाद वी कितना दिया हुआ है आपको, अ, 2 दिया हुआ है, अपॉन आर कितना दिया है, 3 ओम। तो इससे मेरा आंसर क्या बन जाएगा, ये तो 15 का स्क्वायर 225, टेन पावर माइनस टू का स्क्वायर माइनस चार, एक बटा दो का स्क्वायर कितना होता है, एक बटा चार, है ना, तो एक बटा चार इंटू दो डिवाइड बाय तीन, दो सौ पच्चीस और दो कितना होता है, साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ डिवाइड बाई ट्वेल्व, Ten to the power minus four, साढ़े चार सौ, बारह चौक अड़तालीस, यानी कि चार से थोड़ा कम आएगा ना, तो ये आ गया अपना फोर्थ ऑप्शन। ठीक है, तो पावर वाइज देखेंगे तो फोर्थ ऑप्शन अपना यहाँ मैच कर जाएगा। आ, एक मिनट, यहाँ पे ये power wise first, first match करेगा ना, ये पावर माइनस थ्री जाएगी, फोर्टी फाइव बाई ट्वेल्व आ जाएगा, तो forty five by twelve into ten power minus three, तो ऑप्शन बनेगा अपना फर्स्ट ऑप्शन, है ना। वैल्यू तो सब में सेम दे रही है, तो पावर ही चेक करनी है बस, फर्स्ट ऑप्शन बन जाएगा। इसके बाद बात करते हैं फिफ्टीन क्वेश्चन की। किसी भी इंडक्टेंस में, प्रेरकत्व में एनर्जी किस फॉर्म में स्टोर होती है? इंडक्टेंस में एनर्जी स्टोर होती है मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्म में, तो अपना आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड ऑप्शन। तो second option is the answer fifteenth के लिए। उसके बाद आते हैं सिक्सटींथ क्वेश्चन में। सिक्सटींथ क्वेश्चन में देखते हैं, सिक्सटीन क्वेश्चन में आपको एक रॉड दी गई है जिसको पीओक्यू है ना, जो अपने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जो है एंगल जो है उस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर में एंगल को ऐसे बाइसेक्ट करते हुए लाइन खींच दी अपन ने, और इस लाइन के अलोंग इसको मूव करवा रहे हैं। तो देखो जो एल होता है ना, फॉर्मूला तो देखो अपना क्या है, बी एल वी। तो ईएमएफ क्या होता है, B L perpendicular into V. ये परपेंडिकुलर लेंथ होती है हमेशा, वो लेंथ जो वेलोसिटी के परपेंडिकुलर हो। तो इस लेंथ में देखो ये एंगल थीटा बाई टू है, ये भी एंगल थीटा बाई टू है। अब परपेंडिकुलर लेंथ कैसे निकालूंगा, देखो इसमें क्या करूंगा मैं, यहां से एक परपेंडिकुलर बनाऊं, तो ये लेंथ अगर एल है तो ये एल परपेंडिकुलर है ना, ये कितनी आ जाएगी, एल का साइन थीटा बाई टू। ये तो आधा पार्ट हुआ, तो अगला आधा पार्ट ये भी तो होगा परपेंडिकुलर, तो एल परपेंडिकुलर हो जाएगा इसका डबल, तो कितना हो जाएगा मेरे पास, B L sine theta by two का डबल इंटू we, तो क्या हो जाएगा two B L V sine theta by two. ये फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा सिक्सटींथ का। ठीक है, कोई कंफ्यूजन इसमें? बिल्कुल इजीली हो रहा है। इसका आते हैं सिक्सटीन का सेवनटीन पे। सेवनटीन में thin conducting semi circular ring of radius r is falling vertically in horizontal magnetic field of induction B, velocity of ring is v in situation P and B. देखो इस केस में ना वेलोसिटी आपको v दे रखी है, है ना, तो वेलोसिटी अगर इस तरह से है ना, तो अगेन देखो एल इफेक्टिव किधर है, ऐसे। ठीक है, अब ध्यान समझना, वेलोसिटी नीचे की तरफ है, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, तो देखो मैग्नेटिक फील्ड उंगलियां मैग्नेटिक फील्ड होती है अंदर की तरफ, ऐसे है ना, अंदर की तरफ, वेलोसिटी इधर, तो पॉजिटिव एंड की तरह आएगा, Q आएगा पॉजिटिव, P आएगा नेगेटिव, तो ऐसे है ना। तो देखो Q कितना आएगा पॉजिटिव, है ना, अब Q positive तो अपना एक ही ऑप्शन दे रखा है Q positive तो, और L effective कितना है टू आर, तो B V L effective, third option आ गया इसका, है ना। कोई मेहनत नहीं इसमें बेटा, ये बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। एल इफेक्टिव हमेशा क्या होता है, दोनों एंड्स के बीच की डायरेक्ट डिस्टेंस, है ना, जो कि v के परपेंडिकुलर होनी चाहिए। तो देखो यहाँ v था माइनस जे कैप में, ये डिस्टेंस जो L थी वो v के परपेंडिकुलर ही तो है, है ना। फिर आता है 17 का 18 क्वेश्चन। बच्चों बात करते हैं 18 क्वेश्चन में। 18 क्वेश्चन में आपको बोला है करंट चेंज हो रही है 2 एम्पियर से माइनस टू एम्पियर, मतलब करंट की वैल्यू सेम है बट डायरेक्शन चेंज होगी। कितने टाइम में? 0.5 सेकंड में, 0.05 सेकंड में। ईएमएफ 8 वोल्ट का आ रहा है, तो आपको बताना सेल्फ इंडक्शन कोएफिशिएंट कितना है। देखो ईएमएफ जो होता है ना किसी भी इंडक्टर में वो होता है L D I by D T, और यहाँ सब एवरेज चल रहा है इसलिए आपको टोटल चेंज की बात करनी है। तो ये मॉड लगा दो, कितना 8 वोल्ट एल, करंट में कितना चेंज आया 2 माइनस टू है ना, मॉड है इसलिए कोई दिक्कत नहीं है ना, और ये कितना है 0.05, तो कितना आ जाएगा 8 एल 4 डिवाइड बाय 0.05, तो एल कितना हो जाएगा 8 into point zero five divide by चार, दो इंटू पॉइंट जीरो फाइव, तो कितना हो जाएगा 0.1, तो 0.1 हेनरी ये आ जाएगा इसका सेल्फ इंडक्शन कोएफिशिएंट। 18 का आंसर फर्स्ट। फिर इसके बाद आता है 19 क्वेश्चन, नोट करें एक बार इसे। 19 क्वेश्चन की अगर बात करें तो 19 क्वेश्चन में क्या है, वर्टिकल बार मैग्नेट को ड्रॉप किया from position 1 on the axis of fixed metallic coil as shown. तो आपको बताना है कि फिगर 1 और फिगर 2 के अकॉर्डिंग अगर अपन इसको ड्रॉप कर रहे हैं तो एक्सेलरेशन क्या होगा। देखो जब भी कोई कोयल कंप्लीट होना, तो जब कोयल मैग, मैग्नेट कोयल की तरफ आए या मैग्नेट कोयल से दूर जाए, दोनों केस में क्या होता है, लेंज लॉ जो है वो उसके मोशन को अपोज करने की कोशिश करता है, इसलिए जो इसका एक्सेलरेशन है ना दोनों केस में जी से कम आएगा। तो मेरा ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, इसका ऑप्शन हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, दोनों ही केस में, चाहे मैग्नेट पास आए चाहे मैग्नेट दूर जाए, दोनों केस में acceleration less than gravitational acceleration. फिर आता है ट्वेंटी क्वेश्चन। ट्वेंटी क्वेश्चन में अरेंजमेंट शोन इन फिगर, आपको इंड्यूस करंट की डायरेक्शन बताना है। और अब देखो इसमें ए से बी की तरफ जो करंट जा रहा है ना उसमें वैल्यू आप चेंज कर रहे हो, वैल्यू आप इंक्रीज कर रहे हो, ए से बी की करंट इंक्रीज हो रही है, तो देखो मैग्नेटिक फील्ड जो आया इस करंट की वजह से वो किधर आएगा, डॉट में। अब डॉट का फील्ड अगर बढ़ रहा है, जैसे जैसे आप आई ए बी बढ़ाओगे, आई ए बी के बढ़ने से जो magnetic field by I A B है डॉट में वो भी तो बढ़ेगा, तो इससे जो फ्लक्स आया कोइल में, फ्लक्स भी किधर आया था, डॉट में आ रहा है, वो भी बढ़ेगा। अब ये फ्लक्स किसका है, by A B, A B wire की वजह से जो कोइल में फ्लक्स आया वो बढ़ रहा है। लेंज ने क्या बोला है, अपोज करो, तो बढ़ते हुए फ्लक्स का अपोज करना है। इसका मतलब जो फ्लक्स इंड्यूस्ड करंट की वजह से फ्लक्स आएगा वो किधर आना चाहिए, क्रॉस में आना चाहिए। अब इंड्यूस्ड करंट का फ्लक्स क्रॉस में आ रहा है, देखो ऐसे, तो इसका मतलब क्रॉस में फ्लक्स आने के लिए क्या करंट आनी चाहिए, क्लॉकवाइज। तो इसका मतलब आई इंड्यूस्ड कैसे आएगा, क्लॉकवाइज।
तो I induced clockwise, clockwise का मतलब कि फर्स्ट ऑप्शन, तो 20 का फर्स्ट ऑप्शन आ गया। इसका आता है 21। 21 में आपको टाइम के साथ करंट का चेंज दिया हुआ है, ठीक है, बताना है कैसे होगा अगर आप सर्किट को क्लोज करते हो। देखो ये है करंट ग्रोथ वाला केस एलआर सर्किट में। एलआर सर्किट में करंट जब ग्रो करती है तो करंट ग्रो करवाना ना, की क्लोज करने के बाद करंट जो है वो अपनी मैक्सिमम वैल्यू की तरफ जाएगी। इंडक्टर केवल क्या करता है, करंट के चेंज को सडन होने के बजाय धीरे धीरे होने देता है। तो इसका मतलब इसमें जो करंट ग्रोथ की जो इक्वेशन होती है वो होती है I steady state, steady state current 1 minus e to the power minus of T by tau. तो इसके हिसाब से करंट ग्रोथ सर्किट क्या हो जाएगा मेरा फर्स्ट ऑप्शन 21 में। फिर इसका आता है 22। 22 में आपको यहाँ पे एक 1 मीटर की एक रॉड है जिसका खुद का रेजिस्टेंस 2 ओम है, मैग्नेटिक फील्ड कितना दिया है 2, और इसमें दो रेजिस्टेंस और दिए। देखो इसका ना पहले देखो ये 3 और 2 जो है, 6 और 3 जो है वो तो पैरेलल में है ना, तो इसको आप ऐसे बना दो 6 पैरेलल 3, इफेक्टिव कितना आ जाएगा 2। और साथ में एक रॉड यहाँ पे है, इस रॉड का खुद का भी तो रेजिस्टेंस है, तो इसमें एक बैटरी बन जाएगी और इसका खुद का रेजिस्टेंस बन जाएगा स्मॉल are. कितना दिया हुआ बेटा 2, और बैटरी कितनी बनेगी बी एल वी की। तो इस केस में बी एल वी कितना आ जाएगा बेटा 2 1, और वी कितना है 2, तो 4 वोल्ट इसका आ जाएगा अपने पास वोल्टेज। टोटल रेजिस्टेंस कितना है 2 और 2 4, तो करंट कितनी आ जाएगी, करंट आ जाएगी ईएमएफ बाय नेट रेजिस्टेंस। तो ईएमएफ कितना आ रहा है 4 डिवाइड बाय 2 प्लस 2 1 एम्पियर। अब एक्सटर्नल फोर्स कितना लगाना पड़ेगा, एक्सटर्नल फोर्स लगाना पड़ेगा उतना जितना मैग्नेटिक फील्ड लगा रहा है रॉड पे। मैग्नेटिक फील्ड रॉड पे फोर्स किधर लगाएगा, ऐसे पीछे की तरफ, तो आपको एक्सटर्नल फोर्स ऐसे लगाना पड़ेगा ना। एक्सटर्नल फोर्स लगाना पड़ रहा है तो एक्सटर्नल फोर्स कितना हो जाएगा अपने पास, ये हो जाएगा मेरे पास I L B. I कितना है 4, नहीं 4 नहीं 1, तो आई की वैल्यू है 1, एल कितना है, एल है 1, बी कितना है, बी है 2, तो ये जो फोर्स आ रहा है आ रहा है 2 न्यूटन। तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा इसका 2 न्यूटन, थर्ड ऑप्शन 22 का। ओके बेटा, फिर इसका आते हैं अपन 23 पे।
23 में आपको यहाँ पे V A minus V B point five volt दिया हुआ है, है ना, और करंट जो है वो बढ़ रही है। देखो करंट जब बढ़ती है ना, हमेशा ध्यान रखना, करंट जब बढ़ती है तो इंडक्टर अपोज करता है करंट को, चेंज को, है ना। तो करंट बढ़ा रहे हैं, इसका मतलब देखो ध्यान से, करंट बढ़ रही है, करंट बढ़ने का मतलब L अपोज करेगा किसको, करंट को। तो इसकी पोलैरिटी ऐसे बनेगी, करंट जो है वो ए से बी जा रही है तो इंडक्टर अपोज करेगा, और रेजिस्टेंस तो हमेशा करंट को अपोज करता है। भाई इंडक्टर इसलिए अपोज कर रहा है क्योंकि करंट बढ़ रही है, है ना, और रेजिस्टेंस हमेशा करंट को अपोज करता है और इंडक्टेंस करंट के चेंज को अपोज करता है। बढ़ते हुए करंट का चेंज अपोज करने के लिए इंडक्टर में पोलैरिटी ऐसे, तो देखो V A minus V B किसके बराबर हो जाएगा, V L plus V R, ये कितना हो जाएगा L D I by D T I into R V A minus V B. अब V A minus V B कितना हो जाएगा, वी ए हो जाएगा मेरे पास पॉइंट फाइव वोल्ट, एल कितना है, एल है, एल तो पूछा है, okay, D I by D T कितना दिया है आठ, करंट की वैल्यू कितनी पॉइंट फाइव और रेजिस्टेंस कितना दिया बेटा इसमें पॉइंट टू। तो देखो ये एल कितना आ जाएगा मेरे पास point five, point five into point two कितना होता है बेटा पॉइंट वन डिवाइड बाई आठ, तो पॉइंट फोर डिवाइड बाई आठ यानी कि चार डिवाइड बाई अस्सी कर दो, one by twenty, one by twenty का मतलब कितना हो जाएगा पॉइंट जीरो पांच। तो मेरा फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे बन जाएगा इजीली। ओके बेटा, तो ये इसका आंसर आ जाएगा फोर्थ। कोई कंफ्यूजन इसमें? बिल्कुल इजीली है ना, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपके नोट्स में होते ही है, तो कोई दिक्कत नहीं है, इजीली क्वेश्चन बन रहा है। हाँ अगर ध्यान रखना इसमें बोलते हैं करंट कम होता तो ये इंडक्टर का माइनस इधर प्लस इधर आता, फिर अपन क्या करते हैं वीएल माइनस वीआर करते, समझ गए ना, फिर अपन वीएल माइनस वीआर करते, इस बात का ध्यान रखना। तो अब आ जाते हैं अपन अगले पे, तो आते हैं बच्चों हमारे अगले ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन पे। ट्वेंटी फोर्थ बोल रहा है क्वालिटी फैक्टर जो है वो सर्किट का कैसे आप इंप्रूव कर सकते हो। देखो क्वालिटी फैक्टर जो किसी सर्किट के लिए नहीं, इंडक्टिव कॉइल के लिए पूछा है, तो क्वालिटी फैक्टर जो इंडक्टिव कॉइल के लिए होता है वो क्या होता है, उसका इंडक्टिव रिएक्टेंस डिवाइड बाय उसका रेजिस्टेंस। अब इंडक्टिव रिएक्टेंस क्या होता है, two pi F L divide by R. अब देखो फ्रीक्वेंसी सेम रखते हुए अगर बात करें तो क्वालिटी फैक्टर को इंप्रूव करने के लिए क्या करना चाहिए, आपको एल को बढ़ाना चाहिए और आर को कम करना चाहिए। तो मेरा फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा किसी भी इंडक्टिव कॉइल का क्वालिटी फैक्टर, है ना। तो ध्यान रखना इंडक्टिव कॉइल में अगर क्वालिटी फैक्टर बताना है तो ये सिंपल इसमें एल भी और इसमें आर भी है। अगर कैपेसिटेंस के लिए बताना होता है ना तो उसमें एक सीरीज रेजिस्टेंस होता है, तो इंडक्टर अगर कैपेसिटर का क्वालिटी फैक्टर बताना है तो क्या हो जाएगा X C divide by R.
ठीक है, तो ये भी एक, अ, कंसेप्ट होता है। उसके बाद आता है हमारे ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन पे। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन में आपको बताना है कि आरएलसी पे कितना वोल्टेज आपने सर्किट में कितना वोल्टेज लगाया। देखो एल और सी का जो वोल्टेज होता है अपोजिट फेज में होता है, आर का जो है वो इन दोनों से परपेंडिकुलर होता है। तो ऐसे देखते हैं, वी आर वी एल कितना है चालीस, वी सी कितना है दस, वी आर कितना है चालीस। तो इसका इफेक्टिव कितना बचेगा मेरे पास, V L minus V C कितना हो जाएगा, चालीस माइनस दस कितना तीस, और वी आर कितना है चालीस, चालीस और तीस का इफेक्टिव कितना हो जाएगा, it will be V net, क्या हो जाएगा V R square plus V L minus V C का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, चालीस का स्क्वायर प्लस तीस का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा मेरे पास फिफ्टी वोल्ट। मेरा थर्ड ऑप्शन जो है वो करेक्ट है, ट्वेंटी फाइव का थर्ड। कोई कंफ्यूजन इसमें? इसके बाद अपन बात करते हैं ट्वेंटी सिक्स की। तो ट्वेंटी सिक्स में आपको ई वन ई टू इस तरह से आरएमएस वैल्यू पूछी है, तो देखो इस पोटेंशियल के लिए आरएमएस वोल्टेज कैसे निकालोगे, स्क्वायर का एवरेज और फिर रूट, यही होता है ना। तो देखो इसका जब आप स्क्वायर करोगे ई की इक्वेशन का तो क्या आएगा, E one square cos square omega T plus E two square sine square omega T, A plus B का होल स्क्वायर का फॉर्मूला खोल रहा हूं मैं, plus two E one cos omega T और E two sine omega T, ये आ गया ये पूरा। और इस पूरे का आपको क्या करना है, एवरेज लेना है। तो पूरे का एवरेज लेने का मतलब क्या है, अलग अलग का एवरेज ले लो, कॉस स्क्वायर का एवरेज अलग ले लो, साइन स्क्वायर का एवरेज अलग ले लो, और E one E two, two sine theta cos theta है ना, two sine theta cos theta क्या हो जाएगा, साइन टू ओमेगा टी, इसका एवरेज अलग ले लो। अब देखो साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर का एवरेज कितना होता है, वन बाई टू दोनों का ही। और साइन के सिंगल पावर, चाहे अंदर फ्रीक्वेंसी टू ओमेगा हो थ्री ओमेगा उससे मतलब नहीं है, साइन की सिंगल पावर यानी कि सिंगल पावर का एवरेज होता है जीरो, तो ई वन ई टू और इस चीज का एवरेज आ जाएगा जीरो। तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा, E one square by two plus E two square by two, मेरा आंसर आएगा थर्ड ऑप्शन। ओके, ये ट्वेंटी सिक्स। उसके बाद आते हैं ट्वेंटी सेवन पे। ट्वेंटी सेवन में आपको आई जो है और वी जो है वो इस तरह से दिया, पावर कंजम्पशन पूछा है। पावर कंजम्पशन के लिए देखना पावर क्या होता है, V into I होता है, है ना। V कितना दिया है, 200 साइन 100 टी। अच्छा एक और चीज देख लो ना, साइन और इसमें कॉस, तो ये साइन और इस कॉस को आप क्या लिखोगे, sine 100 T plus pi by two. तो इसका मतलब फेज डिफरेंस क्या है, फेज डिफरेंस जो है इसमें कॉस फाई, यही तो होता है। अब इसमें आरएमएस वैल्यू अगर आप लिखोगे, ये देखो, तो V RMS, ये आरएमएस होता है ना, तो 200 बाई रूट टू, आई कितना है 5 बाई रूट टू, और ये चीज क्या हो जाएगी कॉस 90 डिग्री, तो कितना हो जाएगा बेटा कॉस 90 का से जीरो पावर डिसिपेशन, इसका मतलब कि फोर्थ आंसर इसका हो जाएगा 27 का। फिर इसका आ जाते हैं 28 पे। अच्छा आपको अगले क्वेश्चन में पूछा गया 28 में कि what is the effect of intensity of bulb when iron rod come out from inductor. देखो इंडक्टर से अगर आपने हटा दिया, इनिशियल करंट क्या थी, इनिशियल करंट जब इसमें इंडक्टर के अंदर आपने रॉड रखी हुई है तो भी इनिशियल जो स्टेडी स्टेट करंट है आई स्टेडी स्टेट, वो तो क्या हो जाएगी V by are, are किसका, बल्ब का। जब आपने रॉड को हटा दिया, मान लो आपने रॉड हटा दी, बल्ब ऐसे लगा हुआ है बस, तो देखो इंडक्टेंस कम हो गया ना भाई, ये जो L2 है वो लेस देन है L से, लेकिन तो भी क्या फर्क पड़ना है भाई, स्टेडी स्टेट करंट जो है डैश वो तो अभी भी V upon R ही आएगी, तो क्या करंट में कोई फर्क पड़ा क्या स्टेडी स्टेट करंट में? हाँ, इंडक्टर हटाने के जस्ट बाद हो सकता है करंट कम ज्यादा हो, लेकिन वो फाइनल जो है ब्राइटनेस पूछ रहा है कि इंडक्टर हटा दिया, रोड आपने हटा दिया, उसके भी काफी देर बाद, मतलब जब वापस स्टेडी स्टेट आ चुकी होगी उसके बाद क्या फर्क पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। दोनों केस में स्टेडी स्टेट करंट सेम है, इसका मतलब ब्राइटनेस भी सेम होगी, है ना। तो इसमें ध्यान रखना स्टेडी स्टेट की बात कर रहे हैं कि रॉड हटाने के भी काफी टाइम बाद क्या फर्क पड़ेगा। ओके, फिर इसके बाद आते हैं हम हमारे क्वेश्चन नंबर 29 पे। 29 में आपको एक लचीले तार को मोड़ करके एक वृत्त बनाया गया है, है ना। Flexible wire is bent in the form of a circle is placed in uniform magnetic field perpendicularly to the plane of coil, ठीक है। अब इसमें तो क्या बोला है कि flexible wire bend in the form of circle is placed in a uniform magnetic field perpendicular to plane of coil. इस तरह से आपने मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर इसको रख दिया है, मैग्नेटिक फील्ड क्रॉस डायरेक्शन में मान लिया। The radius of coil changes is shown in figure. अब रेडियस जो है इस कोइल की आप बढ़ा रहे हो, रेडियस बढ़ा रहे हो तो एरिया बढ़ेगा, एरिया बढ़ेगा तो देखो इंड्यूस्ड ईएमएफ तो अब बढ़ेगा ना, एरिया बढ़ने से फ्लक्स चेंज हो रहा है, है ना। तो रेडियस चेंज होने की रेट, अब देखो इसमें रेडियस चेंज होने की रेट कैसी दी हुई आपको, इस तरह से। तो 28 में आपको रेडियस चेंज होने की रेट दे रखी है, है ना। अब रेडियस चेंज होने की रेट जो है वो टाइम के साथ इस तरह से दी हुई है, तो रेडियस जो है वो स्ट्रेट लाइन सिंगल पावर के हिसाब से चेंज हो रही है ना, तो मैं इसको क्या मानूँगा फिर यहाँ पे ए बी सी डी। तो यहाँ देखो रेडियस सेम है, जब रेडियस सेम है इस पार्ट में तो फ्लक्स भी तो सेम है, फ्लक्स सेम है तो ईएमएफ तो आएगा ही नहीं, तो शुरू के पार्ट में ईएमएफ नहीं आएगा, तो ये गलत हो गया।
ये गलत हो गया, मतलब जीरो ए से बी तक तो कोई ईएमएफ नहीं आना चाहिए ना, क्योंकि फ्लक्स एरिया कांस्टेंट इसलिए फ्लक्स कांस्टेंट, तो ईएमएफ जीरो। बच्चे मेरे पास दो ऑप्शन है ना। अब इसमें एक और चीज ध्यान रखना कि रेडियस जो है वो सेम रेट से नहीं, एरिया क्या होता है, एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, है ना। अब ईएमएफ क्या होता है, d phi by D T, मतलब कि बी को बाहर निकाल दो, D A by D T. अब रेडियस जो है ना, अब देखो इसको तुम ऐसे लिखोगे B pi two R D R by D T. अब मैं आर की इक्वेशन इस केस में मान लेता हूं R equals to R naught plus M into T, ऐसा मान लेते हैं, एम मतलब स्लोप, ठीक है। तो इसका तुम डिफरेंशिएशन करो टू बी पाई, are की वैल्यू क्या है R naught plus M into T, और D R by D T कितना हो जाएगा, केवल एम। तो देखो इसमें डिपेंडेंसी टी की सिंगल पावर पे ना, है ना, तो टी की सिंगल पावर पे डिपेंडेंसी मतलब स्ट्रेट लाइन ग्राफ बनेगा, तो मेरा सेकंड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा ट्वेंटी एट में। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? इसके आते हैं थर्टी पे, है ना। तो बस ये थोड़ा सा मैथमेटिक्स है इसमें कि आपको ये डिफरेंशिएशन करना था, है ना। आर की इक्वेशन आप मान लो आर बराबर R naught plus M into T, इसके लिए एम क्या है इसका स्लोप ग्राफ का, ठीक है, उससे आपका आंसर आ जाएगा। बच्चों आते हैं हमारे थर्टी क्वेश्चन पे। थर्टी क्वेश्चन में आपको एक एल लेंथ का और एम मास का एक कंडक्टर दिया हुआ है और इस कंडक्टर में आपको आ, इस तरह से स्लाइड करवा रखा है और एक मैग्नेटिक फील्ड इसके परपेंडिकुलर लगा रहे हैं। तो आपको बताना है कि इसका एक्सेलरेशन जो है वो टाइम के साथ क्या होगा, है ना। तो देखो इसको चलाने का काम कौन कर रहा है, एमजी। रोकने का काम कौन करेगा, जो मैग्नेटिक फील्ड का फोर्स ऊपर आएगा वो, है ना। मैग्नेटिक फील्ड का फोर्स, अब देखो मैग्नेटिक फील्ड का फोर्स क्या होता है, I L B. I का मतलब क्या होता है, D Q by D T, L B. D Q by D T का मतलब क्या होता है, D Q C into V या सी इंटू ई एम एफ जो इसके रॉड के अक्रॉस आएगा वो D T L B C, है ना, D E by D T L V, है ना। अब ये डी ई, ई को मैं क्या लिखता हूं, बी एल वी लिखता हूं ना। किसी भी इंस्टेंट में मान लिया इसकी वेलोसिटी जो है वो इस तरह से, तो बी एल वी, तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास, B constant L constant B square L square C D V by D T. ये तो हो जाएगा मैग्नेटिक फील्ड का फोर्स। अब देखो नेट फोर्स को मैं क्या लिखूंगा, नेट फोर्स को मैं लिखूंगा M G minus magnetic field का force, M G minus magnetic field का फोर्स कितना है, मैग्नेटिक फील्ड का फोर्स है B square L square C dv by D T, और एफ नेट का मतलब क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन, यानी कि ये भी जाएगा dv by dt। तो dv by dt क्या है इस केस में, mg, और इसको लिखेंगे m plus b square L square c। अब देखो इसमें कोई भी टर्म आ रही है जो चेंज होने वाली है, m constant, g constant, b constant, L constant, c constant, सब कुछ कांस्टेंट है, सब कुछ कांस्टेंट है, इसका मतलब इसमें एक्सेलरेशन भी कांस्टेंट है। तो dv by dt का मतलब क्या, एक्सेलरेशन ही तो होता है। तो इस केस में एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन अपना आंसर आ जाएगा। तो थोड़ा सा कैलकुलेटिव पार्ट है लेकिन अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। अगला आता है थर्टी का थर्टी वन। थर्टी वन में एक कोयल को आप इस तरह से रख रहे हो और इसमें आप एक थर्टी वोल्ट का कुंडली में कोयल पे आप एक इसमें वोल्टेज लगा दिया आपने, आपको बताना है कि इंडक्शन इंड्यूस करंट क्या होगा इसमें, है ना, और इसमें घटते हुए मैग्नेटिक फील्ड में लगाया हुआ है, ठीक है। तो घटते हुए मैग्नेटिक फील्ड में लगा रहे हैं ना अपन, तो पहले तो देखो इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या आएगा, और d phi by D T. अब देखो बाहर की तरफ फील्ड घट रहा है तो सपोर्ट करने के लिए कोयल अपना फ्लक्स किधर बनाएगी, ऐसे बाहर की तरफ, यानी कि बाहर की तरफ बनाएगी ना, तो बी एक्सटर्नल जो है वो डॉट में है और कम हो रहा है, तो इसका मतलब जो इंड्यूस्ड फील्ड है वो किधर आना चाहिए, डॉट में, ताकि इस घटते हुए फील्ड को सपोर्ट कर सके। तो डॉट में फील्ड आने के लिए करंट जो है वो इंड्यूस करंट एंटी क्लॉकवाइज आनी चाहिए। तो इस केस में है ना, अब इस केस में आपको कोइल में करंट बताना, तो करंट देखो क्या हो जाएगा, आई नेट। अच्छा ये कितना आ जाएगा, d phi by D T बोला ना अपन को, इसमें एरिया कितना दिया हुआ है वन, बी के चेंज होने की रेट क्या है टेन टेस्ला पर सेकंड, तो टेन वोल्ट ईएमएफ आएगा। अब बैटरी का वोल्टेज थर्टी है ना, इंड्यूस्ड ईएमएफ है टेन, और ये दोनों अपोजिट में है ना, तो आई क्या हो जाएगा, E cell minus E induced divide by R, thirty minus ten divide by resistance कितना है इसका फाइव, तो कितना आ जाएगा चार एम्पियर, चार एम्पियर। और देखो ये डोमिनेटिंग वोल्टेज है ना, इंड्यूस करंट ऐसे जाना चाहेगा, सेल की करंट ऐसे जाना चाहेगी, है ना, मतलब इंड्यूस वोल्टेज जो है वो इस तरह से, ये तो सेल का वोल्टेज है, इंड्यूस वोल्टेज ऐसे आ रहा है, बड़ा वोल्टेज कौन है इसमें ये, तो करंट फाइनली ऐसे फ्लो होगा, तो करंट हो जाएगा क्लॉकवाइज फोर एम्पियर। सेकंड ऑप्शन मेरा इसका आंसर आ जाएगा थर्टी का, थर्टी वन का, ठीक है। तो थर्टी वन का आंसर आ जाएगा फोर्थ सेकंड ऑप्शन। उसका आते हैं थर्टी टू पे, है ना, अच्छा क्वेश्चन है बेटा, नोट करना इसे। थर्टी टू की बात करते हैं तो इसमें दो बल्ब दिए हैं वी वन बी टू, इनका रेजिस्टेंस आर दिया हुआ है और इनका जो इंडक्टेंस है वो एल है, ठीक है। अब जब आप इस की को खोलते हो, इस की को अगर आप खोलोगे तो इस की में खोलने की वजह से क्या होगा, देखो की अगर खोलेंगे तो कुछ टाइम तक तो देखो इसमें दोनों में करंट फ्लो हो रही थी, इंडक्टर ने एनर्जी स्टोर कर रखी थी, लेकिन जैसे आप की खोलोगे तो देखो सोर्स से तो कनेक्शन कम हो गया ना, सोर्स से अगर कनेक्शन कम हो गया तो सोर्स से कनेक्शन खत्म होने के बाद क्या होगा, देखो आपने जैसे की खोला ना, अब इसमें सोर्स का तो हट गया, तो पूरा हट गया। इंडक्टर ने जो एनर्जी स्टोर कर रखी थी कुछ टाइम के लिए वो फ्लो करवा देगा अपनी एनर्जी, तो इंडक्टर अपनी एनर्जी स्टोर करी हुई एनर्जी को फ्लो करवा देगा, तो कुछ टाइम तक तो एनर्जी मिल जाएगी, लेकिन उसकी वजह से दोनों बल्ब कुछ टाइम बाद बंद हो जाएंगे, है ना, क्योंकि जब तक एनर्जी है तब तक तो जल जाएंगे, जैसे एनर्जी खत्म फिर कौन जलाएगा बल्ब को, तो बी वन बी टू कुछ टाइम बाद बंद हो गया। अच्छा हाथों हाथ बंद नहीं होंगे क्योंकि इंडक्टर है ना, हाथों हाथ करंट को जीरो होने नहीं देगा, और इस लूप में इंडक्टर करंट फ्लो करवाएगा तो इसी लूप में फ्लो होगी वो तो, तो इंडक्टर की वजह से दोनों बल्ब कुछ टाइम बाद बंद होंगे, हाथों हाथ बंद नहीं होंगे। ओके, ये अपना 32। 33 पे आते हैं। 33 में electric bulb in series with large inductor connected to a DC source. अब एक बल्ब को आपने सीरीज में, ये बल्ब है और आपने एक इंडक्टर के साथ जोड़ा हुआ है, इंडक्टर के साथ जोड़ दिया है ना, बल्ब का मतलब एक रेजिस्टेंस जोड़ा हुआ है डीसी सोर्स के साथ। A little time before reaching stable glow, तो इसमें आप बल्ब में जो करंट मैक्सिमम होगी उससे आने से पहले आपने क्या करा, एक रॉड को इंसर्ट कर दिया, है ना, मतलब जैसे ही स्टेडी करंट आती है आपने हाथों हाथ, मतलब करंट ऐसे ग्रो कर रही थी, है ना, करंट ऐसे ग्रो कर रही थी, आपने क्या करा हाथों हाथ उसमें एक इंडक्टेंस डाल दिया, मतलब इंडक्टेंस के अंदर एक आयरन रॉड डाल दी। आयरन कोर डालने की वजह से क्या होता है, आयरन कोर डालने की वजह से एल बढ़ता है। और देखो जैसे आप आयरन कोर डालते हो ना, उससे पहले और उसके बाद की करंट का रिलेशन क्या होता है, L one I one equals to L two I two. तो इस केस में जब आपने आयरन रॉड डाली ना, तो उसकी वजह से क्या होगा, एल बढ़ेगा, एल बढ़ेगा, इसका मतलब L two greater than L one, तो इसका मतलब जो आई टू है वो लेस देन होगा I one से। मतलब करंट बेचारी ग्रो कर रही थी, आपने हाथों हाथ आयरन रॉड डाल के करंट को हाथों हाथ कम कर दिया, कम करने अब करंट दोबारा फिर ऐसे बढ़ेगी, तो करंट देखो फाइनली जाएगी तो उतनी जितना उसको होना है, लेकिन जैसे आपने आयरन रॉड डाली करंट की वैल्यू इंडक्टेंस बढ़ने से करंट थोड़ा सा स्लाइटली कम हो जाएगा, स्लाइटली कम होगा, है ना, तो जो डिले है ना, डिले मतलब करंट को मैक्सिमम ग्लो आने में जो टाइम लग रहा था थोड़ा सा और बढ़ जाएगा, करंट कम होकर वापस मैक्सिमम तक जाएगा, तो ये पार्ट आपने एक्स्ट्रा बढ़ा दिया ना, है ना, तो ये जो आपने एक्स्ट्रा टाइम बढ़ा दिया भाई, ये टाइम तो एक्स्ट्रा बढ़ गया ना भाई, जो करंट यहां से यहां तक आई वो तो कोई मतलब ही नहीं निकला, फिर वापस को वहीं से शुरू करना है, तो ये डेल्टा टी यानी कि जो डिले है वो बढ़ जाएगा। तो इस केस का आंसर क्या हो जाएगा, 33 का मेरा फर्स्ट आंसर हो जाएगा। ओके, ये फर्स्ट ऑप्शन अच्छा क्वेश्चन है ना। फिर आते हैं 34 पे। 34 में आपको 100 वोल्ट रीडिंग दे रखा है, तो एल की रीडिंग क्या होगी, है ना। अब देखो 100 वोल्ट है ना, 100 वोल्ट सारा का सारा रेजिस्टेंस पे आ गया, मतलब एक्सएल और एक्ससी आपस में इक्वल रहे होंगे, है ना। अब एक्सएल और एक्ससी आपस में इक्वल रहेंगे तो एक्सएल इक्वल्स टू एक्ससी, तभी तो दोनों के वोल्टेज आपस में कटेंगे ना।
तो इसका मतलब VL equals to VC है। कैसे पता चला? क्योंकि सोर्स का जो वोल्टेज है वो सारा का सारा रेजिस्टेंस खा गया। इसका मतलब VL और VC equal होने पड़ेंगे, इसका मतलब XL XC equal होने पड़ेंगे, इसका मतलब कि 2 पाई एफ इंटू एल बराबर XC कितना है 10 माइक्रोफेरेड, यानी कि तो क्या पूछा इसने, L की वैल्यू पूछी ना, तो इसका अंदर रेजोनेंस की कंडीशन है डायरेक्ट, तो इससे कर देता हूं मैं। इसका मतलब frequency equals to F R equals to one upon two pi root L C, है ना भाई। रेजोनेंस कंडीशन है, कैसे पता चला? सारा का सारा वोल्टेज रेजिस्टेंस को मिल रहा है, है ना। तो इसका मतलब फ्रीक्वेंसी कितना दिया है 500, one upon two pi root of L, L कितना आ जाएगा अपने पास पूछा है, सी कितना दिया है 10 माइक्रो यानी कि टेन पर माइनस सिक्स फेरेड, तो माइनस सिक्स बाहर आके माइनस थ्री, तो फाइव हंड्रेड थाउजेंड बन जाएगा two pi root of ten into L, ठीक है। तो थाउजेंड से फाइव हंड्रेड ये दो बार काट दो, दो से दो काट दो, तो कितना आ जाएगा, आ, इसको मैं इधर लिख देता हूं, तो ये आएगा अपने पास रूट ऑफ टेन एल बराबर one upon pi, root of ten L बराबर वन अपॉन पाई, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा टेन एल बराबर वन अपॉन पाई स्क्वायर, तो एल कितना हो जाएगा one upon pi square into ten, pi square को भी टेन लिख दो तो टेन इंटू टेन यानी कि point zero one henry, almost answer आपका बनेगा point zero one henry, fourth option मेरा सही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आते हैं थर्टी फाइव पे। ओके बेटा, थर्टी फाइव के क्वेश्चन की बात करें तो थर्टी फाइव में आपको वी और आई में इसमें पावर लॉस पूछा। देखो वापस वही है, देखो साइन और कोस में कितना फेज डिफरेंस है, डेल्टा फाई 90 का है, डेल्टा फाई 90 होने की वजह से पावर डिसिपेशन नहीं होगा, जीरो। ओके, 36 में बात करते हैं तो फेज एंगल पूछा है। फेज एंगल देखो क्या होता है, फेज एंगल टेन फाइव हो जाएगा इस केस में। किसी भी सर्किट में ये आर, ये एक्स और ये जेड, तो फेज एंगल जो है अपन और आर और जेड के बीच में देखते हैं ना अपन, तो, तो आर और जेड के बीच का phase angle tan phi, tan phi क्या हो जाएगा इस केस में, XL by R, two pi F into L divide by R, two pi F कितना दिया हंड्रेड बाई पाई, एल कितना दिया है point zero two five divide by पांच, तो कितना हो जाएगा, ये कटेगा, ये हो जाएगा पचास, है ना, तो ये हो जाएगा सौ से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना two point five into two, पांच और पांच एक, तो टेन फाइव वन कब आता है फोर्टी फाइव डिग्री पे, थर्ड ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा इसका। उसके बाद आता है अपना forty number question, sorry thirty seven number question.
37 में आपको एक ईएमएफ और करंट के बारे में बात करें। देखो ईएमएफ और करंट में जो है ना, आपको यहाँ पे पाई बाय फोर का फेज डिफरेंस दिया है, और देखो करंट का पीक पहले आ रहा है हमेशा, ये देखो करंट का पीक पहले आ रहा है कि बाद में आ रहा है वोल्टेज से। तो देखो इसमें यहाँ पे चेक करने का तरीका यही है कि करंट का पीक पहले आ रहा है, करंट का पीक पहले आ रहा है, वोल्टेज का बाद में आ रहा है, इसका मतलब I lead कर रही है, जिसका पीक पहले आए ना वो फेज वाइज आगे होता है। तो I lead कर रही है, I lead कर रही है तो लीड करने वाला केस कौन सा होता है, आरसी, आरएल या एलसी। अब एलसी तो हो नहीं सकता, आरएल हो नहीं सकता, तो केवल आरसी बनेगा, क्योंकि आरसी सी ही तो करंट को आगे करता है। तो अब अपने पास पॉसिबिलिटी ये दो ऑप्शन तो कट गए, है ना। अब मुझे लाना है टेन फाई, टेन फाई क्या हो जाएगा, एक्ससी डिवाइड बाय are, है ना। और कितना फेज एंगल दिया हुआ है, pi by four, tan pi by four यानी कि 45 डिग्री। तो एक्ससी कितना दिया है, आर के इक्वल। एक्ससी कितना है मेरे पास बेटा, एक्ससी हो जाएगा मेरे पास two pi F C one upon में आर। तो अब अपने इसमें, अब इसमें केवल आपको ऑप्शंस क्रॉस चेक करने हैं। देखो ऑप्शन को क्रॉस चेक करना सीखो यहाँ पे, तो आपका पहला ऑप्शन अगर क्रॉस चेक करोगे ना तो अपन चलो करके देखते हैं। फ्रीक्वेंसी कितनी दी है, ओमेगा की वैल्यू 100 दिया हुआ है, तो 100 बराबर आर इंटू सी। तो आर और सी को मल्टीप्लाई करने पे वन बाई हंड्रेड आना चाहिए, तो आर और सी को मल्टीप्लाई करने पे वन बाई हंड्रेड इसमें आ रहा है अपने पहले ऑप्शन में, ठीक है। तो अपना पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, ओके। फिर इसके बाद आता है, तो इसमें ध्यान रखना करंट का पीक पहले आ रहा है मतलब करंट आगे, अगर वोल्टेज का पीक पहले आता तो वोल्टेज आगे होता। 28 38 में किसी एसी सर्किट में पावर फैक्टर, पावर फैक्टर कब जीरो होगा? देखो पावर फैक्टर जीरो तब होता है केवल अगर आइडियल रेजिस्टेंस है, अगर आइडियल रेजिस्टेंस है ना तब तो पावर फैक्टर 1 होता है, ठीक है। Unity when circuit contains ideal resistance only, हाँ ये बात सही है कि सर्किट के केस में अगर रेजिस्टेंस ही हो तो पावर फैक्टर हमेशा 1 होता है, तो सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा अपना। फिर आते हैं 39 पे, RMS value of AC voltage is 50 hertz is 10 ampere, RMS value of AC is 10 ampere, current की वैल्यू दी हुई है, तो पीक टाइम तक पहुँचने में कितना टाइम लगेगा और पीक वैल्यू क्या होगी? तो पहले तो पीक वैल्यू लिखो root two times of RMS, root two यानी कि 1.414 इंटू टेन यानी कि 14.14। तो और टाइम कितना लगेगा? देखो टाइम लगता है टी बाई फोर टाइम लगता है, ये टाइम कितना होता है टी बाई फोर, तो टी बाई फोर कितना हो जाएगा, डेल्टा टी हो जाएगा टी बाई फोर यानी कि वन अपॉन फोर एफ यानी कि one upon four into fifty two hundred, two hundred कितना हो जाएगा, five into ten power minus three, तो five ten power minus three, और ये आ गया अपने पास फोर्थ ऑप्शन, इजीली आ रहा है। फिर इसके बाद आता है हमारे फोर्टी क्वेश्चन पे। फोर्टी क्वेश्चन में एसी का वोल्टेज ये दिया हुआ है, तो आपको बताना है। देखो इस एसी वोल्टेज को है ना थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्रिक काम में लेके सॉल्व कर लो। हंड्रेड साइन सौ पाई टी कॉस सौ पाई टी, ये दिया ना। अब इसको ऐसा करो, तुम वोल्टेज को लिखो पचास two sine omega t cos omega t, तो पचास ये क्या हो जाएगा साइन टू ओमेगा टी। अब साइन टू ओमेगा टी जो है उसकी वैल्यू डाल दो, तो पचास टू इंटू सौ पाई टी, तो कितना हो जाएगा पचास साइन टू हंड्रेड पाई टी। तो देखो इसमें ओमेगा की जगह क्या आ रहा है टू हंड्रेड पाई, और ओमेगा क्या होता है टू पाई एफ होता है, इसका मतलब एफ कितना आ रहा है सौ, तो एफ आ रहा है सौ। तो इस केस में देखो फ्रीक्वेंसी गलत दी हुई है, पीक वैल्यू, पीक वैल्यू दी है फिफ्टी, तो हंड्रेड बाई रूट टू तो गलत हो गया, पीक वैल्यू फिफ्टी है, सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा मेरा फोर्टी का सेकंड, ठीक है। उसके बाद आपके पास फोर्टी वन क्वेश्चन, फोर्टी वन क्वेश्चन में आपको ईएमएफ की वैल्यू क्या दी है, अल्टरनेटिंग वोल्टेज जो है आपको बताना है कितना है। तो देखो यहाँ पे ईएमएफ जो आएगा सोर्स का वो क्या आएगा, V R square plus V C minus V L का स्क्वायर। We are कितना है चालीस का स्क्वायर प्लस सौ माइनस नहीं अस्सी है ना, तो अस्सी का स्क्वायर सौ माइनस साठ का स्क्वायर है ना, जो बड़ा उसमें छोटा वाले को माइनस कर दो, वीसी माइनस वीएल कर दो, तो सौ माइनस चालीस, सॉरी सौ माइनस चालीस यानी कि साठ, तो ये आ जाएगा सौ वोल्ट, ही आ जाएगा अस्सी और ये तो सौ वोल्ट मेरा थर्ड ऑप्शन आ जाएगा फोर्टी वन में। फिर इसका आता है अपन फोर्टी टू पे। देखो जो फोर्टी टू क्वेश्चन में आपको यहाँ पे देखो आरएल सर्किट में पहले बोल रहे कि अगर इंडक्टेंस अकेला होता, रेजिस्टेंस अकेला होता ना तो करंट कितनी होती आई नॉट, है ना। तो जब अकेला रेजिस्टेंस है तो करंट आई नॉट है, तो आई नॉट करंट आप कैसे लिखोगे ई नॉट बाई आर. जब आपने इंडक्टेंस के साथ एक रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस के साथ इंडक्टेंस भी जोड़ दिया तो अब करंट कितनी आ रही है इसमें I naught by root two, तो I dash equals to I naught by root two. इसका मतलब ये होगा कि E naught upon R square plus XL square equals to one upon root two E naught divide by R. इसका मतलब R square plus XL square बराबर टू आर स्क्वायर. इसका मतलब आर और एक्सएल क्या है, इक्वल है। तो आर और एक्सएल इक्वल होने का मतलब क्या हो जाएगा इस केस में, आर टेन एक्सएल कितना हो जाएगा ट्वेंटी और एल, तो एल कितना हो जाएगा पॉइंट फाइव हेनरी। ये मेरा फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? तो ये फोर्थ ऑप्शन इजीली आ रहा है इसमें, है ना। फिर इसके बाद आता अपना 43, 43 की बात करते हैं तो 43 में आपको एक सी और बी के बीच में है ना, सेंटर और एक एल लेंथ की तांबे की रॉड है जो कि ए बी है और ए पे कोणी, अ, नियत कोणीय वेग ओमेगा से घूम रही है ना। तो आपको बताना है कि सी और बी के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है, है ना, रॉड का मिडिल पॉइंट है ना, मिड पॉइंट जो रॉड का है वो सी और बी के बीच में डिफरेंस। तो देखो ये होता है बी, एल का मतलब होता है D X, omega into X, ये होता है वी, ये होता है ईएमएफ डीई। देखो एक रॉड जो है ना उसके सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे आप एक छोटा सा एलिमेंट ले लो, इसकी स्पीड ओमेगा, अ, वी कितनी आ जाएगी, ओमेगा इंटू एक्स। तो इस छोटे से एलिमेंट का डी ईएमएफ कितना आ जाएगा, वी बी एल वी होता है, एल का मतलब लेंथ डी एक्स और वी का मतलब ओमेगा एक्स। इसको आप इंटीग्रेट कर दो कहां से कहां तक, एल बाई टू से एल तक, तो ये हो जाएगा बी ओमेगा एक्स स्क्वायर बटा दो एल बाई टू से एल। तो ये क्या जाएगा मेरे पास, B omega by two L square minus L square by four, तो ये कितना हो जाएगा three B omega L square by eight. मेरा आंसर आ जाएगा फोर्थ ऑप्शन। फिर इसके बाद आते हैं 44 पे। 44 में आपको एलआरसी में जो ये अपने कॉम्बिनेशन दिए हुए हैं ना, इसमें आपको फ्रीक्वेंसी बताना है। फ्रीक्वेंसी किसकी, किस पैरामीटर की जो डायमेंशन हो फ्रीक्वेंसी की तरह होगी, है ना। तो फ्रीक्वेंसी देखो टाइम पीरियड का उल्टा होता है ना। अब एक तो टाइम पीरियड होता है आरसी, आरसी होता है टाइम पीरियड, एक तो, एक होता है time period L by R. तो इसका मतलब ये दोनों क्या हो जाएंगे, फ्रीक्वेंसी हो जाएंगे। मेरा फर्स्ट ऑप्शन सही आएगा 44 में। इसके बाद आता है 45, 45 में देखते हैं लास्ट क्वेश्चन में, आर रेडियस की एक छोटी सी कोयल, इसको एक बड़ी कोयल के अंदर अपन ने रख दिया है ना, और ये आर जो है बहुत छोटा है। तो देखो इसका म्यूचुअल इंडक्टेंस बताना है, तो फाई निकालो। फाई जो निकालोगे छोटी कोयल का वो कैसे निकालोगे, बी ये 1 और ये 2 मान लो, तो बी 1 का और एरिया किसका 2 का। ये कितना होता है mu naught I upon two R. छोटी कोयल का एरिया कितना है पाई आर स्क्वायर. अब आई को अलग कर दो, आई को अलग करने के बाद जो सब कुछ बचा वो क्या है, म्यूचुअल इंडक्टेंस।
तो ये क्या हो जाएगा म्यूचुअल इंडक्टेंस एम क्या हो जाएगा mu naught R square pi upon two R. मेरा ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट। तो बच्चों ये अपना टेस्ट सीरीज का जो थर्टीन टेस्ट था इसका सॉल्यूशन, क्वेश्चन काफी कंसेप्चुअल थे। उम्मीद करता हूं आप लोगों ने क्वेश्चन अच्छे से अटेम्प्ट किए होंगे। अगर आपको यहाँ कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन आपका नहीं हुआ है, तो उस क्वेश्चन को इजीली समझें, है ना, वापस देख ले वीडियो को और उसको अपने नोट्स में इंक्लूड जरूर करें ताकि आपके नोट्स अपडेट होते रहें और ये क्वेश्चन आपके दोबारा गलत ना हो। ओके बच्चों, thank you, all the best.